तो नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, गुड इवनिंग दोस्तों। दोस्तों आज दिन रविवार का और तारीख 16 मई 2021। उम्मीद यही करूंगा कि आप सभी ठीक ठाक होंगे और अपना और अपनों का ख्याल रख रहे होंगे। दोस्तों आज संडे है तो आज बहुत बड़ी कोई बैंकिंग अपडेट है नहीं आपके लिए, तो आज मैंने सोचा था कि कोई वीडियो मैं पोस्ट नहीं करूंगा, बट अचानक से एक ऐसी न्यूज़ आई जो बहुत ही इंपॉर्टेंट लगी और मैंने सोचा कि आपके साथ ज़रूर शेयर करना चाहिए। दोस्तों मैं आपको आज BPCL यानी कि Bharat pump and compressor limited से जुड़ी हुई एक न्यूज़ के बारे में बताऊंगा जो आज ही आई है। मैं पहले ही बता दूं, ये भारत पेट्रोलियम से नहीं, Bharat pump and compressor limited से जुड़ी हुई वीडियो है, न्यूज़ है। दोस्तों अगर एक सरकारी कंपनी में अचानक से सभी एम्प्लॉय को यह कहा जाए कि आपको इतने इतने तारीख से पहले रिटायरमेंट लेना होगा तो कैसा लगेगा, ज़रा सोचिए। और ऐसा ही कुछ हुआ है BPCL के एम्प्लॉय के साथ। BPCL में अभी 140 एम्प्लॉय काम कर रहे हैं और उन सभी को एक नोटिस भेजा गया है सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से कि उन्हें 17 मई से पहले रिटायरमेंट लेना होगा। पूरी कहानी क्या है इसके बारे में मैं आपको सिलसिलेवार तरीके से एक एक करके बताता हूँ। दोस्तों Bharat pumps and compressor limited को अभी हाल ही में 2500 Oxygen सिलेंडर मैन्युफैक्चर करने की ऑर्डर मिली थी और इसी को लेकर सभी 140 Employee पूरे जोश में इस ऑर्डर को एग्जीक्यूट करने में लगे हुए थे और तभी एक नोटिस आती है जिसके बारे में मैंने आपसे कहा। मैं आपको बता दूं कि लास्ट ईयर मई 2020 में Bharat pumps and compressor limited जो कि एक सरकारी कंपनी है, एक पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, इसे सरकार के द्वारा बंद कर दिया गया था और यहाँ पे काम करने वाले सभी 140 Employee को VRS लेने के लिए कहा गया और ये भी इंस्ट्रक्शन दिया गया कि अगर वो VRS के लिए ऑप्ट नहीं करेंगे तो उन्हें बिना किसी मॉनेटरी बेनिफिट के ही निकाल दिया जाएगा। और देश में Oxygen और Oxygen सिलेंडर को लेकर कितनी मारामारी है इसके बारे में आप सभी को पता ही है। तो BPCL जो कि यूपी में लोकेटेड है, तो वहाँ के जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेटर हैं उन्होंने एक तरकीब निकाली और उन्होंने ये सोचा कि स्टेट गवर्नमेंट को एक प्रपोजल भेजा जाए कि BPCL को फिर से काम करने का मौका दिया जाए और क्योंकि उनके पास ऑलरेडी एक्सपर्टीज़ है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, तो उनसे कुछ Oxygen सिलेंडर मैन्युफैक्चर करवाया जाए। इसी को लेकर फिर स्टेट गवर्नमेंट ने Ministry of Heavy Metals को एक प्रपोजल लिखा और फिर अप्रूवल भी मिल गया स्टेट गवर्नमेंट को। अब जो 2500 Oxygen सिलेंडर की मैं बात कर रहा हूँ, ये ऑर्डर डायरेक्ट BPCL को नहीं दिया गया, ये ऑर्डर दिया गया भारत हेवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड को, यानी कि भेल को, जिन्होंने फिर इस ऑर्डर को BPCL को दिया कि वो 2500 Oxygen सिलेंडर मैन्युफैक्चर करे। दोस्तों इसके लिए तीन करोड़ अड़सठ लाख यानी कि 3.68 करोड़ रुपए भी दिए गए BPCL को। और जब Bharat pumps and compressor limited के Employee इस 2500 Oxygen सिलेंडर मैन्युफैक्चर करने को लेकर जो ऑर्डर मिली है इसे एग्जीक्यूट करने में लगे हुए थे और बीआईएस टीम के लिए वेट कर रहे थे, उसी समय वहाँ के chief general manager mister Sunil Parwani को एक मेल मिलता है एक नोटिस के तौर पे, और ये कहा जाता है उस मेल में कि सभी Employee को with in a week retirement लेना होगा।
तो दोस्तों आप समझिए कि 140 लोग जो जोरों शोर से लगे हुए हैं ऑर्डर को एग्जीक्यूट करने में, क्योंकि उन्हें पता है कोविड नाइन्टीन के कारण जो सेकेंड वेव आई है इससे कई लोगों की जानें जा चुकी है। उसी समय गवर्नमेंट इतनी सेंसिटिव इशू पे इस तरह से काम कर रही है। और यहाँ पे सबसे बड़ा क्वेश्चन जो आता है वो ये आता है कि अगर ये एम्प्लॉय रिटायरमेंट ले लेंगे तो फिर इस ऑर्डर को एग्जीक्यूट करेगा कौन, 2500 Oxygen सिलेंडर कौन मैन्युफैक्चर करेगा। हालांकि सोर्सेज के हिसाब से ये भी कहा जा रहा है कि एक बार जब ये लोग रिटायरमेंट के लिए ऑप्ट कर जाएंगे फिर इन्हें कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे फिर गवर्नमेंट एम्प्लॉय कर लेगी, बट इसको लेकर जो वहाँ के लेबर यूनियन है वो एग्री नहीं हो रहे हैं। तो मेरे हिसाब से इस समय शायद इतनी ज़्यादा सेंसिटिव डिसीजन नहीं लेना चाहिए था गवर्नमेंट को, ऐसी नोटिस शायद अभी सर्व नहीं करनी चाहिए थी, ये मेरा मानना है।